सोलंग में किसान विकास मोर्चा दोरा प्रैसवारता का आयोजन किया गया प्रैसवारता की अध्यक्ष्टा किसान विकास मोर्चा के प्रवक्ता सुरूप थाकु ने की इस मौके पर उन्होंने बताया कि जहां एक और केंदर सरकार किसानों के हितों की रक्षा करने के लिए अग्रसर है बहीं राजी सरकार दोरा भी किसानों के उथान को लेकर सरहने कदम उठाय जा रहे हैं उन्होंने कहा कि समुचा बिश्व करोना संक्रमन से जूज रहा है लेकिन हिमाचल का किसान उसके बाबजूद भी बहत खुश है जिसका मुख्य कारण है कि प्रदेश सरकार ने किसानों के हितों को ध्यान में रखते हुए प्रभावी रन्निती बनाई और उन्हें किसी भी तरह के दिक्कत और इपरशा ने नहीं आने दी प्रदेश सरकार द्वारा प्रदेश में प्रकृति खेदी को बढ़ावा देने के लिए बिशेश योजनाई चलाई जा रही हैं जिसका सोलन के किसान भरपूर फायदा उठा रहे हैं इस मौके पर स्वरूप ठाकुर ने कह कि प्रदेश सरकार ने जो योजनाई किसानों के लिए बनाई है इन योजनाओं को किसानों तक पहुंचाना और उन्हें जागरूप करना किसान मोचा का लक्षे रहेगा जिसके लिए निरंदर प्यासरत हैं उन्हें कहा कि प्रदेश सरकार ने प्राकृतिक खेती और क्रि नहीं छोड़ रही है। यही बज़ा है कि हमाचल का किसान बेहत खुशहाल है SOOLSन की सेव मंडी इसका जीता जाकता उधारण है। उन्हेंने कहा कि सोलन की सेब मंडी में बागवान दूट दूट से अपने सेब लेकर सोलन पहुंच रहे हैं और उन्हें उनकी फसल के मूँ मांगे दाम भी मिल रहे हैं। मैं जिला किसान मोर्चा परवक्ता के रूप में आपके बीच में हूँ और कहना चाहूंगा जितनी भी किसानों के लिए योजनाएं सरकार की हैं उनको किसानों तक पहुचाना और किसानों की समस्याओं को सरकार तक पहुचाना मेरा प्रात्मिक करतब्य रहेगा आज का वारता का मुदा था हो मोधी जी का जो किसानों के लिए भी भी नी ओजनाै है चाहे हो किसान सम्वान निदी की बात बहुत सी जतनी ओजना है अगर गिनना चाहे तो टाइम कम पड़ेगा तो उनका सभी का धन्यवाद मोदी जी का करना एक फर्स्ट उसका जो में पॉइंट था हो था सेकंडी खेमत्री हिमाचल परदेश जिनोंने प्राक्रितिक खेती के लिए लगभग 25 क्रोड का बजट अपने पहले बजट में रखा जिसका प्राफधान जिसमें लगभग एगरी कल्चर के लिए 20 क्रोड रुपे दिया गया और 5 क्रोड रुपे होटी कल्चर के लिए दिया गया किस तरह से लोगों को प्राक्रितिक खेती की और अर्षित किया जा सकता है में जो मोटीव है प्राक्रितिक खेती करने कारों लोगों को किस तरह से अच्छी सब्जियां और जिसमें कितना शक्त द्वाईयों का प्रियोग ना हो उस तरह का खेती के लिए बढ़ावा देने का मेन परपस था. किसानों के बारे में वैसे तो मैं मानता हूँ कि सरकार ने कोई भी कमी नहीं रखी, किसी भी समस्या ऐसी कोई समस्या नहीं है. अगर मंडी के बारे में लेलो आप तो हमारा बहुत अच्छा यहां टमार्टर का ब्यापार हो रहा है और सेब का भी बहुत अच्छा व्यापार हो रहा है अच्छे रेट्स लोगों को मिल रहे हैं जैसे पहले बाहर की मंडियों में लोगों को जाना पड़ता था उसके कार्डिंग यहां लोगों को नजदी की भी है और अपने सामने अपने ट्रांस्प्रेंसी में अपना माल विखता है और सारी चीजे और अच्छे रेट्स भी मिल रहे हैं लोगों को